वांग बए आपने चश्मे का जला एक करतौ fix बटाउ जो बढ़िया कि न अख कुछा बैंकनिग स्टोफ बटांप अच्छा सा में को एक शेर दिलाद में का पूरी सूची सरकारी बैंक का विकल्प मैं आपके सामने रखना चाहूंगा और दूसरा एक दीजी शेतर का और हमें लग रहा है कि सरकारी बैंकों में जिस प्रकार से बहुत बड़ा परिवर्तन आकड़ों में होते हुए देखा हमें उसके साथ साथ कामकाज को लेकर कि भी हमारा अनुमा और आकलन यह कहता है कि इस नए साल नए वित्तिय वर्ष में एक अपरिल दोजाबी से जो शुरू होगा वहां पर रही है सुधार और भी होता होगा तो एक विकल्प सरकारी बैंक में से अगर देना चाहूं तो वो होगा हमारे देश की सबसे बड़ी बैंक स्टेट बैंक निजी शेक ए। props और दोसरा विकल्प अगर मैं देना चाहूं निजी शेटरक के बैंक में से तो मुझे लग रहा है कि दोनों की टीवृता काफी अच्छी है Alexis Bank और ICICi Bank लेकिन दोनों में से अगर मुझे एक चुंणा होगा तो मुझे लग रहा है कि Axis Bank की जो गटी है वो शायद ICIC Bank से ज़्यादा तेज हो सकती है तो नीजी शेंटर में से Axis Bank और सरखारी Bank को में से स्टेज बैंक हो लिए चोदो सो रुपे के आजपास के स्टरसम देखते हैं कि धीरी धीरी छोटी छोटी चोटी तेजी SDPC Bank में हो रही है लेकिन अब CLC की तरफ से ये डाउन ग्रेड बाई से रेटिंग हटा के और परफॉर्म की कर दी है और टार्गेट में बड़ा कट किया है टार्गेट में दोहजार पच्चीस इघटा कर सोलो सो पचास रुपए और CLC का रेपूर्ट का जिक्रम इसलिए करना चाहेंगे क्योंकि जो बाजार को लगता है जो हमारे अनुभो रहे हैं कि सबसे ज़्यदा रियक्शन अगर आता है बिलकुल कॉंक्रीट तो CLC के रेपूर्ट पे आता है HDFC Bank सोनी बताईए आपके सलाह इस पर क्या होगी है बहुत जादा नहीं लग रहा है मुझे यहां पर मैक्स तो मैक्स एक 1420 तक एक डिप अगर नजर आता भी है तो वहां से बाई हो सकता है 1400, 1380 पे काफी अच्छे सपोर्ट है डेरिवेटिवस पे पे काफी स्ट्रॉंग सपोर्ट है अगर डिप मिलता है तो वहां से डेपिनिटल एक बाई भी बन सकता है 1380 स्टॉपर तो स्पेंटेन कीजे और बाउंस करेगा टूएट्स 1500 यह एक रेंच बनेगा फो दिमार्ट सीरीज एच्छे बनेंगे यह रेंच के ब्रेकाउट बाई निप्स बन से पहिना से